sarvodaya shiksha के यूट्यूब चैनल पर आपका स्वागत है। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं class 11th के सब्जेक्ट physics का चैप्टर gravitation. सबसे पहले बात करते हैं Introduction की। gravitation एक ऐसा फोर्स है जो किसी भी ऐसे ऑब्जेक्ट में जिसमें कि मास हो, जब वो ऑब्जेक्ट किसी दूसरे ऑब्जेक्ट के पास रखा जाता है तो उसके बीच में एक अट्रैक्शन फोर्स काम करता है, वही ग्रेविटेशन फोर्स कहलाता है। यहाँ बात ये ध्यान रखने की है, ग्रेविटेशन फोर्स का मीनिंग ये नहीं है कि सिर्फ अर्थ अट्रैक्ट करेगी तो ही gravitation होगा। कोई भी मास अट्रैक्ट करेगा दूसरे मास को तो वो ग्रेविटेशन फोर्स कहलाता है। जब हम किसी ऑब्जेक्ट को आकाश में फेंकते हैं तो हम देखते हैं कि वो वापस ज़मीन पर आ जाता है। उसके वापस ज़मीन पर आने का कारण है gravitation, और यहाँ पर ये जो gravitation है वो अर्थ की वजह से काम करता है। Gravitation is the force of attraction between all massive bodies in the universe. इसकी खास बात ये भी है, ये सिर्फ अट्रैक्शन फोर्स होता है, इसमें रिपल्शन जैसा बिहेवियर नहीं होता है। अब हम बात करते हैं अर्थ की। अर्थ की वजह से जो ग्रेविटेशन फोर्स होता है उसको हम बोलते हैं ग्रेविटी। तो इसलिए जब भी ये दो वर्ड अलग-अलग आए, एक gravitation और एक ग्रेविटी, तो इन दोनों को हमें अलग-अलग पहचानना है। gravitation मीन्स हम किसी के बारे में भी बात कर रहे हों, और अगर हमने ग्रेविटी वर्ड बोला है तो it means हम अर्थ की बात कर रहे हैं। अब आगे चलते हैं। gravitation को समझने से पहले हमने ये देखा कि बहुत सारे प्लेनेट, अर्थ, सन, ये एक दूसरे के चारों तरफ रोटेट कर रहे हैं और इसका एक कारण है gravitation. gravitation को डिटेल में समझने से पहले देख लेते हैं प्लेनेटरी मोशन के क्या लॉज होते हैं। केपलर नाम के साइंटिस्ट ने इन लॉज के बारे में बताया था। ये तीन लॉज हैं, एक एक करके हम इनको समझते हैं। सबसे पहला है फर्स्ट लॉ। फर्स्ट लॉ के अकॉर्डिंग सारे प्लेनेट इलिप्टिकल ऑर्बिट में सूरज के चारों तरफ चक्कर लगाते हैं। जब भी हम इलिप्स की बात करते हैं, यहाँ ये इलिप्स है, इलिप्स में दो फोकस होते हैं, एक फोकस ये है और दूसरा फोकस ये है। दोनों फोकस में किसी भी एक जगह पर सन हो सकता है। जैसे कि इस ऑर्बिट में हमने बताया है सन यहाँ पर है, तो ये पहला फोकस हुआ, और ये जो पाथ नजर आ रहा है ये इलिप्टिकल पाथ है जिसमें प्लेनेट रोटेट करेगा। ये लेंथ है टू ए और ये है टू बी। जो लंबी वाली लेंथ है उसको हम बोलते हैं मेजर एक्सेस, और जो छोटी वाली लेंथ है उसको बोलते हैं माइनर एक्सेस। अगर हम सिर्फ आधी लेंथ की बात करें तो वो हो जाएगा सेमी मेजर एक्सेस, ये आधी लेंथ हो जाएगी सेमी माइनर एक्सेस। किस तरह से रोटेट करता है वो यहाँ समझते हैं।
यहाँ पर दिखाया गया है कि ये सन है जो कि एक फोकस पर है और वो प्लेनेट इसके चारों तरफ रोटेट कर रहा है। रोटेट करने का पाथ आमतौर पर हमें लगता है कि ये एक सर्कल होगा, लेकिन ये पाथ सर्कुलर नहीं है, ये इलिप्टिकल पाथ है और यही है केपलर का फर्स्ट लॉ। यहाँ पर यह भी ध्यान देने की बात है, जब ये प्लेनेट सन के पास होता है तो इसकी चलने की स्पीड तेज होती है और जब ये दूर होता है तो इसके चलने की स्पीड कम होती है। अब आते हैं इसके सेकंड लॉ पर। सेकंड लॉ है the line that join any planet to the sun sweeps equal area in equal interval of time. यहां हम देखते हैं, अभी हम देख चुके हैं कि इसकी स्पीड अलग जगह पर अलग-अलग होती है। तो देखिए, अगर हम एक सेकंड का एनालिसिस करते हैं तो यहां हम देखेंगे एक सेकंड में ये ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा, लेकिन वहां पर एक सेकंड में कम डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। कारण है उसकी स्पीड। जहां स्पीड ज्यादा है वो एक सेकंड में ज्यादा डिस्टेंस ट्रेवल करेगा और जहां स्पीड कम है वहां कम डिस्टेंस ट्रेवल करेगा। और सन के रेस्पेक्ट में अगर हम इस तरह से दो एरिया बना दें, एक एरिया यहां पर और दूसरा एरिया वहां पर, तो हमारा कहना है, यानी कि हमारा मीन्स केपलर का कहना है, इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में वो इक्वल एरिया स्वीप करेगा। यही है सेकंड लॉ। यहां पर देख सकते हैं वही डायग्राम यहां बनाया गया है, ये एरिया और ये एरिया, हमें ये प्रूव करना है कि ये दोनों एरिया बराबर होते हैं। यहां हमने बताना चाहा है ये जो डिस्टेंस है जो सूरज के पास है, ये डिस्टेंस ज्यादा है क्योंकि यहां स्पीड ज्यादा है और वो डिस्टेंस कम है। वो पॉइंट जो सूरज के पास रहता है उस पॉइंट का नाम देते हैं पेरीहिलियन, और जो पॉइंट सूरज से सबसे ज्यादा दूर होता है उसको नाम देते हैं एपहेलियन। अब हम प्रूव करेंगे कि ये rate of area, rate of area कहां से आया इसको भी समझते हैं। इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल एरिया, मान लिया डेल्टा टी टाइम में जो एरिया स्वीप किया जाता है, यानी जो एरिया बनाया जाता है वो डेल्टा ए है। अगर हम यूनिट इंटरवल में जो एरिया निकालेंगे वो एरिया होना चाहिए delta A upon delta T. तो इक्वल इंटरवल ऑफ टाइम में इक्वल एरिया का मतलब है हमें निकालना है delta A upon delta T, और इसको हम बोलते हैं रेट ऑफ एरिया स्वेप्ट।
चूंकि ये वेलोसिटी से मिलता जुलता है इसलिए इसका नाम एरियल वेलोसिटी भी होता है। तो इस तरह से अगर हम इस लॉ को प्रूव करना चाहते हैं तो हमें delta A upon delta T इसको कांस्टेंट लाना होगा। अगर ये कांस्टेंट हो जाएंगे तब हम कह सकते हैं कि एरियल वेलोसिटी का जो लॉ है ये प्रूव होता है। अब हम इसको प्रूव करते हैं। प्रूव करने के लिए हम इस डायग्राम को यूज करते हैं। इस डायग्राम में हम देखते हैं एक ट्राइंगल बना हुआ है और ये हम जानते हैं ट्राइंगल का एरिया होता है half into base into height. यहां पर इस डिस्टेंस को हमने आर माना हुआ है, इस एंगल को हम यहां मान लेते हैं डेल्टा थीटा। तो उस तरह से ये जो सरकमफ्रेंस का छोटा सा पार्ट है, मींस ये डिस्टेंस ट्रेवल, ये हो जाएगी आर इंटू डेल्टा थीटा। अगर इन दोनों को वहां सब्सटीट्यूट कर दें तो एरिया की वैल्यू हो जाएगी half into base into height, means half into R into delta theta, that is base जो कि यहां से आया है, और हाइट are जो कि यहां से हमने ली है। इस तरह के केसेस में हम एग्जैक्टली ट्रिग्नोमेट्री यूज नहीं करते हैं क्योंकि बहुत छोटा सा ये एंगल होगा जो बहुत छोटे टाइम में बना होगा और टाइम यहाँ पर हम ले रहे हैं डेल्टा टी टाइम। तो एरिया यहाँ पर आ जाएगा delta A that is equal to half R square into delta theta. हम जानते हैं अगर हमें एरियल वेलोसिटी निकालनी है तो यहाँ पर हमें निकालना होगा delta A upon delta T, यानी कि उस डेल्टा टी टाइम में कितना एरिया स्वेप्ट हुआ है। तो हम निकाल लेते हैं delta A upon delta T और यहाँ पर भी delta A upon delta T कर देते हैं। और ये हम जानते हैं delta theta upon delta T, this is angular velocity omega. तो इसको हम लिख लेते हैं one upon two R square into omega. अभी हम ये नहीं कह सकते हैं कि एरियल वेलोसिटी कांस्टेंट है या नहीं, क्योंकि आर की वैल्यू तो हर पॉइंट पर चेंज हो रही है और ओमेगा की वैल्यू के बारे में भी हम कुछ कह नहीं सकते। तो हम इसको थोड़ा सा और चेंज कर लेते हैं। हम क्या करते हैं, इसको m से मल्टीप्लाई और m से डिवाइड करते हैं, जहां पर m है मास ऑफ प्लेनेट। अगर हम ये करते हैं तो हम जानते हैं m ओमेगा आर स्क्वायर, ये वैल्यू है L की वैल्यू। तो हम इसको लिख सकते हैं delta A upon delta T that is equal to angular momentum upon two M, क्योंकि L equal to M omega R square होता है। ये हम रोटेशनल मोशन वाले चैप्टर में पढ़ चुके हैं। यहाँ हम कह सकते हैं मास कांस्टेंट है, टू की वैल्यू कांस्टेंट है और एंगुलर मोमेंटम ये कांस्टेंट है या नहीं, इसको चेक करते हैं। प्लेनेट के रोटेशन की हम बात करते हैं तो प्लेनेट के बीच में जो फोर्स लग रहा है वो फोर्स है ग्रेविटेशन फोर्स। कौन लगा रहा है ग्रेविटेशन फोर्स? एक तो प्लेनेट और दूसरा सन। इसके अलावा और कोई एक्सटर्नल फोर्स काम नहीं कर रहा है। तो ऐसे केस में जब एक्सटर्नल फोर्स नहीं होता है तो एंगुलर मोमेंटम हमेशा कांस्टेंट रहता है। ये एंगुलर मोमेंटम कंजर्वेशन प्रिंसिपल है जिसको भी हम पहले पढ़ चुके हैं। तो यहाँ से हम कह सकते हैं एरियल वेलोसिटी इज कांस्टेंट और इसी के साथ हम केपलर्स सेकेंड लॉ को प्रूव कर सकते हैं। अब हम बात करते हैं केपलर्स थर्ड लॉ की, और केपलर्स थर्ड लॉ है the square of the time period of revolution. Time period का square means T square of a planet is proportional to the cube of semi major axis. Semi major axis की अगर बात करें तो हमने इसको ए माना था, तो cube means a cube of the ellipse traced out by the planet. Mathematically इसको लिखें तो T square should be proportional to A cube. This is third law of Kepler's planetary motion. इसको समझते हैं। यहां हम देखते हैं सेमी मेजर एक्सेस है टू ए, हमने बताया था जस्ट इसका आधा, इसको हम बोलेंगे सेमी मेजर एक्सेस, तो इसको T square is proportional to R cube लिख सकते हैं। प्रूव करने के लिए हम समझते हैं जब भी कोई प्लेनेट है, मान लिया ये है सन और ये है कोई प्लेनेट, इस प्लेनेट पर कौन-कौन से फोर्स लगेंगे। पहला फोर्स होगा इस सन की वजह से लगने वाला ग्रेविटेशन फोर्स, इसको मैं एफ जी लिख दूंगा। अगर सिर्फ एक ही फोर्स काम करेगा तो ये प्लेनेट सन की तरफ अट्रैक्ट होके फाइनली सन में मिल जाएगा। लेकिन ऐसा तो नहीं होता ना कि प्लेनेट जो है वो गिर जाए। होता क्या है, प्लेनेट उतनी ही डिस्टेंस पर रहता है, तो कोई ना कोई फोर्स तो ऐसा होगा जो प्लेनेट को रोकने में उसकी हेल्प कर रहा होगा, और वो प्लेनेट, वो फोर्स है बाहर की तरफ लगने वाला force M V square upon R. ये हम पढ़ चुके हैं। और इन दोनों फोर्स की वजह से प्लेनेट पर एक फोर्स लग रहा है अंदर की तरफ, दैट इज ग्रेविटेशन फोर्स, एक लग रहा है बाहर की तरफ, दैट इज सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। इन दोनों फोर्स के चलते ही प्लेनेट उसी ऑर्बिट में रोटेट कर पाता है। अगर ये दोनों फोर्स नहीं होते तो प्लेनेट या तो अंदर की तरफ गिर जाता ग्रेविटेशन फोर्स से, या बाहर चला जाता सेंट्रीफ्यूगल फोर्स से। खैर फिलहाल हम इस पे आते हैं।
इन दोनों फोर्स की वजह से प्लेनेट एक जगह पर स्टेबल रहता है। अब देखते हैं कि इससे हम ये रूल कैसे निकाल सकते हैं। हालांकि ये टॉपिक हम आगे पढ़ने वाले हैं जब हम gravitation को और समझेंगे, पर चूंकि नाइन्थ में हम इसका फॉर्मूला पढ़ चुके हैं तो नाइन्थ वाले फॉर्मूले को थोड़ा सा यूज करके हम इस लॉ को यहाँ निकालने की कोशिश करते हैं। एक रफ एनालिसिस के लिए हम मान लेते हैं कि ये सर्कुलर ऑर्बिट होता तो डिस्टेंस जो होती सन से लेकर प्लेनेट तक की वो आर होती। तो यहाँ पर हम सेमी मेजर एक्सेस और सेमी माइनर एक्सेस को यूज नहीं कर रहे हैं, हम जस्ट एक अंदाजा देख रहे हैं क्या ऐसा होता है या नहीं। तो देखिए, सन की वजह से प्लेनेट पर जो फोर्स काम करेगा वो G M M upon R square होगा, दैट इज gravitation फोर्स। ये हमने नाइन्थ क्लास में पढ़ा है, और अगर नहीं पढ़ा है तो अगला टॉपिक यही है, तब तक वेट कर लेते हैं। जहां पर m जो है वो सन का मास है, स्मॉल m प्लेनेट का मास है, लेकिन ये फोर्स सन लगा रहा है प्लेनेट पर, मीन्स उसको अट्रैक्ट करेगा। दूसरा फोर्स होगा m v square upon R, जो प्लेनेट पर लग रहा है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स, जिसकी वजह से प्लेनेट ग्रेविटेशन फोर्स को कंपनसेट करेगा, और ये फोर्स बाहर की तरफ लग रहा है। इन दोनों के बैलेंस होने की वजह से प्लेनेट अपनी जगह पर रहता है, तो हमने इसको बैलेंस कर दिया। यहां से हम सॉल्व कर लेते हैं, m कैंसिल हो जाते हैं, एक r कैंसिल हो जाता है, और यहां से होगा v square is equal to G M upon R. हम आगे जाके देखेंगे ये प्लेनेट की ऑर्बिटल वेलोसिटी होती है, पर फिलहाल हम अपने इस पॉइंट पर डटे रहते हैं। तो हम टाइम पीरियड निकालना चाहते हैं। वेलोसिटी को हम लिखते हैं डिस्टेंस अपॉन टाइम। देखिए यहाँ पर डिस्टेंस क्या है, ऑर्बिट को सर्कुलर माना है तो एक चक्कर की डिस्टेंस होगी सरकमफ्रेंस, और वो होगी टू पाई आर, और एक चक्कर का टाइम है टी, यानी टाइम पीरियड, तो हमने इसको कैपिटल टी लिख दिया। यहाँ स्क्वायर है तो हमने इसका भी स्क्वायर कर दिया। It will be G M upon R. और यहाँ से टी के लिए हम इसको सॉल्व करते हैं तो देखते हैं T square is equal to G M into four pi R cube. यहाँ से टी स्क्वायर और ये आर और ये आर स्क्वायर आर क्यूब हो जाएंगे। ये चूंकि कांस्टेंट हैं इसलिए हम इनको रिमूव करके इसको प्रोपोर्शनल फॉर्म में रख सकते हैं। तो it will be T square is proportional to R cube. इस तरह से हम एक रफ मेथड से केपलर्स थर्ड लॉ को भी प्रूव कर सकते हैं कि उसका टाइम पीरियड का स्क्वायर उसके सेमी मेजर एक्सेस के क्यूब के इक्वल होता है। अब आते हैं इसके नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है Newton's universal law of gravitation. ये यूनिवर्सल क्यों लिखा है हर जगह, इसकी भी बात करेंगे अभी। सबसे पहले देखते हैं ये है क्या। न्यूटन्स नाम से पता लग रहा है कि न्यूटन ने ही इसके बारे में कुछ बातचीत की है। आपने छोटी क्लास में पढ़ा होगा, एप्पल का गिरना, न्यूटन का पेड़ के नीचे बैठना, वो सब चीजें करने के बाद इस लॉ को मैथमेटिकली बनाया गया इस तरह से। अगर कोई दो ऑब्जेक्ट हमारे पास हैं, एक m1 एक m2, उनके बीच में एक डिस्टेंस है आर स्क्वायर, तो लॉ ऑफ gravitation है G M one M two upon R square. जहां पर ये एम वन एम टू क्या है, कोई दो ऑब्जेक्ट हैं, मान लिया एक ऑब्जेक्ट ये एम वन है, एक एम टू है, इनके सेंटर के बीच की डिस्टेंस है आर, तो पहला वाला ऑब्जेक्ट दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहा है, ये जो एफ से रिप्रेजेंट है, और दूसरा ऑब्जेक्ट पहले को रिप्रेजेंट कर रहा है वो है उसकी तरफ, यानी कि दोनों एक दूसरे को अपनी तरफ अट्रैक्ट कर रहे हैं, और यही है ग्रेविटेशन लॉ। इसको इक्वलाइज करने के लिए कांस्टेंट की जरूरत पड़ी और वो कांस्टेंट है कैपिटल जी, जिसको मल-, जिसको बोलते हैं यूनिवर्सल ग्रेविटेशनल कांस्टेंट। तो ग्रेविटेशन फोर्स एफ है जो ऑलवेज अट्रैक्टिव होता है, it depend on the mass involve and the distance between them, जो कि फॉर्मूले से पता लग रहा है, और ये उस लाइन के अलोंग काम करता है जो लाइन उनके सेंटर को जोड़ रही है। ये बात ध्यान रखनी है, दिस इज सेंट्रल फोर्स. जब भी बार-बार कहीं सेंट्रल फोर्स आएगा तो समझ जाइए ऐसा फोर्स जो दो ऑब्जेक्ट के बीच में काम कर रहा हो और उन दोनों के सेंटर को जोड़ने वाली लाइन के अलोंग काम कर रहा हो, वेदर इट इज अट्रैक्टिव और रिपल्सिव वो बात अलग है, पर लाइन के अलोंग काम कर रहा हो तब हम उसको सेंटर फोर्स बोलते हैं। यहाँ पर जी ग्रेविटेशन कांस्टेंट है और जिसकी वैल्यू है six point six seven into ten bar minus eleven newton metre square upon kilogram square. ये जो इसकी यूनिट है हम वहां से डायरेक्ट इसकी यूनिट निकाल सकते हैं। देखिए इस जी की यूनिट निकालनी है तो जी को लिखने का तरीका क्या हो जाएगा, दिस इज एक तरफ फोर्स, एक तरफ आर स्क्वायर और बाकी एम वन और एम टू। इस तरह से हम जी की फॉर्म में ये लिख सकते हैं। अगर इन सब की यूनिट लिख दें तो फोर्स की यूनिट है न्यूटन, आर की यूनिट है मीटर और मास की यूनिट है किलोग्राम, और ये हो जाएगा स्क्वायर। तो इस तरह से इस यूनिट सिस्टम को हम जब चाहें तब बना भी सकते हैं। तो यह है न्यूटन्स लॉ ऑफ gravitation. अब हम बात करते हैं evidence in support of law of gravitation. Gravitation law है, इसके सपोर्ट में एविडेंस क्या है? एक एविडेंस तो अभी हमने Introduction में देखा था, किसी ऑब्जेक्ट को ऊपर फेंका और वो gravity की वजह से वापस जमीन में आ जाता है, जैसे कि न्यूटन वाला एप्पल आ गया था। यहाँ पर देखते हैं क्या लिखा हुआ है। पहला लिखा है rotation of earth around the sun और that the moon around the earth is explained on the basis of this law. ये देखिए बहुत सिंपल है समझने में। अगर मान लिया यहाँ पर हम मानते हैं ये सन है और इसके चारों तरफ कोई प्लेनेट है, ये प्लेनेट है जिसको रोटेट करना है। मान लो कि ये रोटेट नहीं कर रहा होता तो ये हम जानते हैं सन इस, इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करता और अट्रैक्शन फोर्स होता capital G capital M small M upon R square, जैसा कि हमने पढ़ा। अब सोचने की बात है, अब क्या होगा, ये प्लेनेट तो फुदक के सन की तरफ आ जाएगा और इसी में गिर जाएगा और फाइनली जल जाएगा। अगर ऐसा हुआ तो रुकेगा कैसे? तो रुकने के लिए जरूरी है इस पर बाहर की तरफ कोई ना कोई फोर्स काम कर रहा हो। अब बैठे बैठे तो फोर्स काम करेगा नहीं। ये हम जानते हैं कि रोटेशन मोशन में एक फिक्सीशियस फोर्स काम करता है, यानी जिसको कि हम वर्चुअल फोर्स बोलते हैं, जो बाहर की तरफ काम करता है। जैसे कि रस्सी से जब पत्थर घुमाते हैं तो पत्थर बाहर की तरफ जाने की टेंडेंसी शो करता है, तो वो होता है सेंट्रीफ्यूगल फोर्स। और वो फोर्स तो तभी आएगा जब ये घूमेगा, तो इसको इसके चारों तरफ चक्कर लगाने पड़ते हैं, जिसकी वजह से ये फोर्स वहां आ जाता है। तो यही कारण है कि रोटेशन ऑफ अर्थ और rotation of moon around any other planet is due to gravitation. तो इस फोर्स के होने की वजह से ही ऐसा होता है, अगर ये नहीं होता तो ऐसा नहीं होता। दूसरा है the tide are formed in ocean due to the gravitational force of attraction between earth and the moon. Tide के बारे में आप जानते हो कि, अ, पूर्णिमा के दिन या सोलर एक्लिप्स के दिन टाइड बहुत जबरदस्त होते हैं। तो ये जब जब ऐसा होता है कि अर्थ पर, अर्थ पूरी सॉलिड तो है नहीं, अर्थ पर है पानी, पानी ऐसी चीज है जिस पर फोर्स लगाते हैं तो उसकी शेप चेंज हो जाती है। अगर मून की वजह से या सन की वजह से ग्रेविटेशन फोर्स किसी पर्टिकुलर डे ज़्यादा हो गया, ज़्यादा कब होता है? जब सन और मून दोनों अगर एक ही साथ ये काम कर रहे हैं तो उस समय तो सबसे ज़्यादा हो जाता है। अदरवाइज मून जब जब पास आता है तो इस अट्रैक्शन फोर्स की वजह से पानी में ये फ़र्क पड़ता है और उस समय कोस्टल रीजन में क्या होता है, पानी का जो लेवल होता है वो काफ़ी अंदर तक आ जाता है। उस समय हमारी सरकारें और ये सब हमें वार्निंग देती हैं कि पीछे हट जाओ, टाइडल इफेक्ट होने वाला है, और वो सब जो होता है वो भी gravitation की वजह से होता है। इसी तरह से value of g can be used to predict the orbit and the time period of an satellite.
g की वैल्यू से हम किसी भी सैटेलाइट का ऑर्बिटल डिस्टेंस, ऑर्बिटल टाइम और टाइम पीरियड, वेलोसिटी, ये सब भी पता लगा सकते हैं। इसके बारे में हम आगे भी देखेंगे कि किस तरह से ये सब होता है। अब हम बात करते हैं important features of law of gravitation. Important feature में पहला है ये दो मासेस के बीच में लगता है और अट्रैक्टिव होता है, और ये किसी और दूसरे मास के होने या नहीं होने सर इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। मान लेते हैं मैं यहाँ पर खड़ा हूँ, एक यहाँ पर और कोई आदमी खड़ा है, तो हम दोनों के बीच में जो ग्रेविटेशन फोर्स है वो फिक्स है। तीसरे की वजह से होगा वो उनका अलग होगा, उससे हम दोनों पर कोई फर्क नहीं पड़ेगा। दूसरी चीज, इंटरवीनिंग मीडियम कौन सा है, पानी में है, हवा में है, दूध दही में है, कहीं भी है, इस मीडियम का इस पर कोई फर्क नहीं पड़ता है। इसलिए हमने बोला ना यूनिवर्सल, यूनिवर्सल इसलिए यूनिवर्स में कहीं भी इसको कैलकुलेट कर सकते हैं, ये सेम आता है। Mutual gravitation force between two bodies are equal and opposite. कहने का मतलब ये है, ये स-, समझना आसान है। अगर ये एक ऑब्जेक्ट है m1, ये दूसरा ऑब्जेक्ट है m2। अगर हम बात करते हैं इस m1 की वजह से m2 पर कितना फोर्स लगा, तो m2 पर फोर्स लगा, पहली बात तो अट्रैक्शन, वैल्यू कितनी, G m1 m2 upon इनके बीच की distance, let it is r, तो फोर्स हो जाएगा आर स्क्वायर। इसी तरह से इस m2 की वजह से m1 पर क्या फोर्स लगा, अब ये भी अट्रैक्टिव है, यानी m2 m1 को अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। वैल्यू कितनी होगी, फॉर्मूला हमारा वही पुराना, G M one M two upon R square. तो यहाँ हम देख सकते हैं दोनों फोर्स कैसे हैं, इक्वल, डायरेक्शन कैसी है, अपोजिट। अगर इस फोर्स का नाम मैं F रख दूं तो दूसरे फोर्स का नाम भी मुझे सेम रखना पड़ेगा, लेकिन अगर इनकी डायरेक्शन की बात करेंगे तो दोनों को इक्वल करने के लिए हमें डायरेक्शन में माइनस साइन लगाना पड़ेगा। और ये कैसा दिखता है, ये न्यूटन्स थर्ड लॉ जैसा दिखता है। तो इसलिए दो ऑब्जेक्ट के बीच में अगर फोर्स है तो न्यूटन्स थर्ड लॉ को ओबे करता है, इक्वल होता है और अपोजिट होता है। यहाँ पर एक छोटा सा क्वेश्चन पूछते हैं, अगर ये पूछा जाए कि एक बहुत बड़ा प्लेनेट है और एक बहुत छोटा सा, अ, छोटा सा मास है, दोनों में से कौन किसको ज़्यादा फोर्स से अट्रैक्ट करेगा? एक जनरल आंसर अक्सर आता है कि बड़ा वाला ज़्यादा फोर्स लगाएगा, लेकिन सोचने की बात है, बड़ा हो या छोटा हो हमें कोई फर्क नहीं पड़ता उससे, फोर्स दोनों का इक्वल ही होता है। मीन्स ऐसा नहीं है कि बड़ा वाला ज़्यादा फोर्स लगाएगा, दोनों एक दूसरे पर सेम फोर्स लगाएंगे क्योंकि ये म्यूचुअल फोर्स है।
आगे लिखा है gravitation force is conservative force. Conservative force क्या होता है, ये आपने वर्क एनर्जी चैप्टर में पढ़ा होगा। कभी भी फोर्स किसी ऑब्जेक्ट पर अगर लगता है और वो पाथ पर डिपेंड नहीं करता है तो कंजर्वेटिव फोर्स होगा। वहां पर आपने देखा होगा एक ऑब्जेक्ट है जिसको जमीन से लेकर सीधा उठाएं तो potential energy mgh निकालते थे। दूसरा, उसको यहां से इस तरह से किसी और पाथ से उठाएं तब भी उसकी potential energy mgh आती है। इसको ज़्यादा समझना है तो वर्क एनर्जी पावर चैप्टर पढ़िए, पर यहां पर हमें ये पता लगता है this gravitation force. Gravitation force क्यों कहा? क्योंकि इस mgh को निकालने में हमने gravitation के अपोजिट डायरेक्शन में काम किया है, तो ये gravitation फोर्स एक कंजर्वेटिव फोर्स होता है। Law of gravitation hold only for point mass. Gravitation force का जो फॉर्मूला हम लिखते हैं M one M two upon R square, ये फॉर्मूला आमतौर पर ये हमारी सहूलियत के लिए है कि हम ये जब छोटे-छोटे एक्सपेरिमेंट करते हैं तो आमतौर पर छोटे मासेज मानते हैं। छोटे मासेज मानने का फ़ायदा क्या है, सेंटर ऑफ मास फिक्स हो जाएगा, उस सेंटर के अलावा जितना एक्सपेंशन उस ऑब्जेक्ट का होगा हम उसको नेग्लेक्ट कर देंगे और हमारा एक इजी फार्मूला और इजी कैलकुलेशन हो जाएगी। तो ये फोर्स हमारे पॉइंट मास के लिए तो परफेक्टली काम करता है, लेकिन अगर मास बड़े होंगे तो फिर हमें उसके साइज को भी कंसीडर करना पड़ेगा और ऐसे केस में कैलकुलेशन थोड़ी सी कठिन हो जाएगी। आगे देखते हैं, gravitation force between two point masses is a central force. इसके बारे में हम पहले बात कर चुके हैं। दोनों पार्टिकल को मिलाने वाली लाइन के अलोंग अगर फोर्स काम करता है तो वो सेंट्रल फोर्स होता है। Gravitation force between two bodies is independent of the presence of the other bodies. इसकी भी हम बात कर चुके हैं कि तीसरा ऑब्जेक्ट रखा भी हो तब भी हमें कोई फर्क नहीं पड़ता, वो उन दोनों ऑब्जेक्ट के लिए ही निकलता है जिनके बीच में हम बात कर रहे हैं। तो ये थे इसके इंपॉर्टेंट फीचर्स। और अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर। नेक्स्ट टॉपिक है एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity. ये हम जानते हैं कि अर्थ के gravitation को हम gravity बोलते हैं। मान लेते हैं एक मास m है जो अर्थ से किसी डिस्टेंस r पर रखा हुआ है, तो उस पर gravitation फोर्स कितना होगा ये हम जानते हैं। gravitation फोर्स होगा F is equal to capital G capital M small m upon R square, जहां पर कैपिटल M तो हमने अर्थ का मास मान लिया है, स्मॉल m जो है वो ऑब्जेक्ट का मास है और r है उस ऑब्जेक्ट के सेंटर से अर्थ के सेंटर तक के डिस्टेंस।
यहाँ पर अगर हम ये मान लें कि ये जो एच हाइट नेग्लेक्टेड है, मान लिया ये अर्थ है, अर्थ की जो रेडियस है उसको कैपिटल आर मान लेते हैं और ऑब्जेक्ट किसी हाइट पर यहाँ है इसको हम एच मान लेते हैं, तो टोटल डिस्टेंस होनी चाहिए आर प्लस एच। लेकिन हम यहाँ कह रहे हैं कि एच को अगर नेग्लेक्ट कर दें तो क्या होगा, ये वाली जो डिस्टेंस है ये सिर्फ आर रह जाएगी, यानी हमारे इस फॉर्मूले में जो स्मॉल आर है वो बेसिकली आर प्लस एच होनी चाहिए, means R should be equal to R plus H. तो उस आर प्लस एच में से एच हटा देंगे तो कैपिटल आर बच जाएगा। तो ये फॉर्मूला जो दिखाई देगा हमें वो कुछ ऐसा होगा, F equal to capital G capital M small m upon capital R square. ये हमें ऐसा दिखाई देगा। अगर हमें निकालना है एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity, हम जानते हैं फोर्स और एक्सेलरेशन का रिलेशन है F equal to M A. तो एक्सेलरेशन निकालना है तो हमें निकालना पड़ेगा फोर्स अपॉन मास, यानी कि इस फोर्स में अगर मास से डिवाइड कर दें तो उस ऑब्जेक्ट का एक्सेलरेशन आ जाता है। तो इस मास से डिवाइड करते हैं तो F upon M, तो ये बचेगा capital G capital M upon R square, और यही है acceleration due to gravity. Generally हम एक्सेलरेशन को ए से लिखते हैं, लेकिन gravity के लिए इसका हम नाम चेंज कर रहे हैं, इसको हम लिखेंगे स्मॉल जी से। तो एक्सेलरेशन ड्यू टू gravity होगा capital G capital M upon R square. अगर इस फॉर्मूले को थोड़ा गौर से देखते हैं तो हमें ये ध्यान आता है कि जो ऑब्जेक्ट का मास है वो तो फॉर्मूले में है ही नहीं। इसका मतलब ये हुआ कि अर्थ की वजह से किसी ऑब्जेक्ट पर जो एक्सेलरेशन लगेगा वो उस ऑब्जेक्ट के मास पर डिपेंड ही नहीं करता। यानी कि एक पत्थर को गिराओ या एक हाथी को गिराओ या एक टैंक को गिराओ, तीनों केस में अर्थ की वजह से ग्रेविटेशन एक्सेलरेशन फिक्स रहेगा, that is G M upon R square. और वही हमने यहाँ लिखा है कि acceleration due to gravity does not depend upon the mass of object. लेकिन कंडीशन सिर्फ एक है कि यहाँ पर ये जो एच हाइट है ये एच हाइट कम होनी चाहिए। ऐसा नहीं कि हम कह रहे हैं कि 10 किलोमीटर से गिराया, 10 किलोमीटर से गिराएँगे तो जी की वैल्यू बदल जाएगी। अगर छोटे मोटे एग्जाम्पल एक पत्थर को फेंका, थोड़ी ऊपर कुछ उछाला, तो उस केस में जी की वैल्यू हम इस तरह से काम में ले सकते हैं। क्या होगा अगर हम हाइट को कंसीडर करें, इसको हम आगे देखते हैं।
Acceleration due to gravity at a height. यहां पर हम देखते हैं g, ये वो वैल्यू है जो हमने अभी निकाली, जो अर्थ की सरफेस पर है ऑलमोस्ट। G डैश वो वैल्यू है जो किसी हाइट पर है। यहां इस डायग्राम में देखिए, अर्थ की रेडियस को आर ई माना हुआ है और ऑब्जेक्ट जिस हाइट पर है उसको एच माना हुआ है, टोटल डिस्टेंस को डी माना हुआ है। यहां से अगर हम g की वैल्यू देना चाहें, जो कि हमें पहले से पता है, that is capital G M upon R square, और अगर हम g डैश की वैल्यू निकालना चाहें तो सेम एनालिसिस से हम देख सकते हैं capital G capital M upon, अब जो डिस्टेंस आ जाएगी वो होगी radius of earth plus height का होल स्क्वायर। यहां पर आर को हमने आर ई माना हुआ है तो मैं भी दोनों जगह इसको ई लिख देता हूं। अब हम इनको कंपेयर करके देखते हैं कि कौन कम है कौन ज्यादा है। चेक करते हैं, हम करते हैं इनका डिवाइड। G डैश की वैल्यू होगी G M upon R E plus H का होल स्क्वायर, और g की वैल्यू रखेंगे तो G M upon R E square. यहाँ हम देख सकते हैं जी एम और जी एम कैंसिल हो गए, यहाँ से नीचे डिनोमिनेटर में से आर ई कॉमन ले लिया और इसको सॉल्व करेंगे तो आएगा G dash upon G equal to one plus H upon R E square. यहाँ हम देखते हैं एच की वैल्यू आर ई के रेस्पेक्ट में बहुत कम है। आर ई है रेडियस ऑफ अर्थ और रेडियस ऑफ अर्थ की वैल्यू होती है 6400 किलोमीटर, और जिस हाइट की हम बात करेंगे वो होगी 10 किलोमीटर, 20 किलोमीटर, ऐसी कुछ हाइट होगी। तो it means generally H upon R की वैल्यू एक से बहुत ही कम है। और जब इस तरह की किसी क्वांटिटी में जहां पर वन प्लस समथिंग और ये समथिंग एक से छोटा हो तो बाइनोमियल एक्सपेंशन यूज करते हैं और उस एक्सपेंशन से हम इसको लिखते हैं तो इसकी वैल्यू हो जाएगी one minus two H upon R E. Binomial expansion को अगर हम देखते हैं तो इससे आगे भी टर्म आती है, वो टर्म होंगी एच का स्क्वायर, एच का क्यूब, आर ई का स्क्वायर, आर ई का क्यूब। और जब हमें पता है कि एच अपॉन आर ई वाली टर्म एक से छोटी है तो उसका स्क्वायर, उसका क्यूब तो और भी छोटी होती चली जाएंगी। नतीजा क्या करते हैं, हम आगे की टर्म को नेग्लेक्ट कर देते हैं। तो इसको लिखने का तरीका हो जाएगा, तो इसको लिखने का तरीका हो जाएगा g dash equal to g into one minus two H upon R E. यहां हम देखते हैं एक में से कुछ सब्ट्रैक्ट हो रहा है और एच अपॉन आर ई की जो वैल्यूज रखेंगे दोनों पॉजिटिव वैल्यू होंगी क्योंकि दोनों लेंथ है।
तो ये वैल्यू और भी कम आएगी। तो g डैश है किसी हाइट पर एक्सेलरेशन और वो होगा g इंटू एक से कम क्वांटिटी, इट मीन्स g से कम। तो जैसे जैसे हम किसी हाइट पर जाएंगे और वहां पर ग्रेविटी एक्सेलरेशन निकालेंगे तो वो सरफेस वाली वैल्यू से कम आएगा। और यही यहाँ पर लिखा हुआ है, this expression shows that value of g decreases with, इसको ठीक कर लेते हैं, विद हाइट। तो हाइट पर जाने पर g की वैल्यू डिक्रीज हो जाती। क्या होगा अगर हम डेप्थ की बात करते हैं, तो डेप्थ वाले केस को देखते हैं। तो यहाँ पर हम देखते हैं एक स्फेयर बना हुआ है, ये अर्थ को रिप्रेजेंट कर रहा है। इस पॉइंट पर ऑब्जेक्ट है, यानी कि डी डेप्थ अंदर, अर्थ के अंदर की तरफ ये ऑब्जेक्ट है। यहाँ इस केस में अंदर एक स्फेयर बना देते हैं, वो स्फेयर होगा आर माइनस डी रेडियस का एक स्फेयर। तो ऑब्जेक्ट कहाँ रखा है? ऑब्जेक्ट रखा है इस वाले स्फेयर की सरफेस पर। बाहर वाले से हम छोड़ देते हैं कि हमें कोई लेना देना नहीं है, तो ये छोटे स्फेयर की सरफेस पर रखा हुआ है। तो छोटा स्फेयर यानी छोटी अर्थ, इसके ऊपर जो ऑब्जेक्ट रखा हुआ है जिसका मास हम m मान लेते हैं, हम देखते हैं कि इसका इस पॉइंट पर एक्सीलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी कितना होगा। ये हम जानते हैं कि अर्थ की सरफेस पर अगर एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी निकालेंगे वो capital G capital M upon R square आएगा, जहां पर आर है अर्थ की सरफेस। अगर हम बात करते हैं जी डैश, जी डैश वो पॉइंट है जो डी डेप्थ पर है, तो उसके लिए क्या होगा, that is equal to capital G mass of earth. अब यहाँ पर मास ऑफ अर्थ में टोटल मास नहीं ले सकते, कारण क्योंकि जिस अर्थ की वजह से लगेगा वो तो सिर्फ अंदर वाला पार्ट है, तो उस मास को हम मान लेते हैं एम डैश। और इस बार जो डिस्टेंस होगी वो भी सिर्फ ये डिस्टेंस बचेगी, तो वो होगी आर माइनस डी। तो इस केस में एक्सेलरेशन की वैल्यू चेंज होगी। अब पहले हम इस वैल्यू को सॉल्व करते हैं और फिर पता लगाते हैं कि जी डैश और जी के बीच का रिलेशन क्या है। मान लिया अर्थ की डेंसिटी रो है। अब जब मास अलग-अलग हैं तो सॉल्यूशन कैसे करें, तो अब हम कोई नए तरीके को यूज करते हैं। नया तरीका है रो। अब ये जानते हैं रो होता है मास अपॉन वॉल्यूम। तो अर्थ को अगर पूरी तरह से एक स्फीयर मान लिया जाए तो उसका वॉल्यूम होगा four upon three pi R cube. अगर यही बात हम करें दूसरे केस के लिए, तो दूसरे केस के लिए मास है एम डैश और उसका जो वॉल्यूम होगा वो होगा four upon three pi R minus D cube.
जो कि मास तो सेम ही है, इसलिए पूरे अर्थ के लिए हम डेंसिटी निकालें या इस छोटे से पार्ट के लिए निकालें, यानी कि अंदर वाले पार्ट के लिए निकालें, डेंसिटी तो सेम ही आनी है। तो यहाँ से हम क्या कर सकते हैं, m की वैल्यूज को यहाँ पर सब्सटीट्यूट करते हैं तो m और m डैश वाला जो झंझट है वो हट जाएगा। तो वैल्यूज को सब्सटीट्यूट कर लेते हैं। यहाँ हम देखते हैं इस m की जगह हमने रखा रॉ इंटू वॉल्यूम और इसी तरह से इस m डैश की जगह रखा रॉ इंटू दिस वॉल्यूम। यहाँ पर हम देखते हैं इस आर स्क्वायर से ये दो पावर्स यहाँ की हट जाएंगी, इसी तरह से यहाँ पर भी यही होगा। तो g की वैल्यू यहाँ पर आएगी, कैंसिल होने के बाद four upon three pi g rho r और इसी तरह से यहाँ पर। अब इन दोनों को अगर हम डिवाइड कर दें तो g dash is equal to g into one minus D upon R. पिछले वाले केस में जब हाइट की हमने बात की तो यहाँ पर टू एच आया था, लेकिन यहाँ पर इस बार सिर्फ डी आया है। लेकिन यहाँ से एक बात अभी भी क्लियर है कि जी डैश की वैल्यू जी से अभी भी कम है, तो हाइट पर भी ग्रेविटेशनल एक्सेलरेशन कम होता है और डेप्थ पर भी ये कम होता है। तो यहाँ हम कह सकते हैं this expression shows that value of g decreases with depth. तो डेप्थ के साथ ये डिक्रीज होता है। तो इससे हमें ये पता चलता है कि सबसे ज़्यादा जो एक्सेलरेशन होता है वो सिर्फ सरफेस पर होता है, यानी G M upon R square, और बाकी ऊपर नीचे कहीं भी जाएंगे उसकी वैल्यू कम होती जाती है। अब हम आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर और वो है ग्रेविटेशनल फील्ड। ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है? Every mass affect the space around it. ये हम जान चुके हैं कि मास की वजह से ही ग्रेविटेशन फोर्स लगता है। तो this space in which any other mass experience gravitation force is known as gravitation field. कहने का मतलब ये है ग्रेविटेशन फील्ड सिर्फ नाम ही अलग है, कोई मास है इसके चारों तरफ का वो रीजन जिसमें ये ग्रेविटेशन फोर्स काम करता है, यानी कोई और ऑब्जेक्ट रखते तो वो ग्रेविटेशन फोर्स अगर फील करता तो ही हम कह देते हैं कि वो एरिया ही ग्रेविटेशन फील्ड है। मीन्स यहाँ पर वो एरिया ही ग्रेविटेशन फील्ड हो जाएगा। Mathematically it is defined as gravitation force per unit mass. Gravitation force per unit mass, इसका मतलब है मान लेते हैं कि एक मास है कैपिटल एम, इसके चारों तरफ का ये रीजन है जिस रीजन को हम बोल रहे हैं कि ये ग्रेविटेशनल फील्ड है, और इस फील्ड में एक स्मॉल मास यहाँ पर रखा हुआ है जो कि आर डिस्टेंस पर है। अगर हम फोर्स निकालना चाहें तो ग्रेविटेशन फोर्स होगा capital G capital M small M upon R square. ये तो हो गया फोर्स।
मैथमेटिकली ग्रेविटेशनल फील्ड क्या है? वो है पर यूनिट मास। अब पर यूनिट मास कैसे निकालें? तो इसका m मास पर लगने वाला फोर्स है ये, तो यूनिट मास पर जो फोर्स काम करेगा वो हो जाएगा F upon M, यानी कि G M upon R square. तो ये हो जाएगा ग्रेविटेशन फील्ड। असल में ये ग्रेविटेशन फील्ड जो निकाला गया है उसकी पर यूनिट मास ये कहलाती है ग्रेविटेशनल फील्ड इंटेंसिटी, और इसकी यूनिट हो जाएगी, ये फोर्स है और ये मास है, मींस न्यूटन पर किलोग्राम। तो ये कहलाता है ग्रेविटेशन फील्ड। जब भी हमें ये निकालना पड़ेगा तो हमें निकालना है फोर्स ऑन यूनिट मास, और बेसिकली ये उस एरिया को ही रिप्रेजेंट करता है जहां पर ग्रेविटेशन फोर्स लगता है। अब हम बात करते हैं Gravitational Potential Energy की। Amount of work done in bringing a body from infinity to the given point in a defined gravitational field without acceleration is known as gravitational potential energy. इस डेफिनेशन को देखिए। पहली बात तो ये है एक वर्क डन। हमें वर्क डन निकालना आता है, फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट करते हैं, यानी एफ एस कॉस थीटा करके हम वर्क डन निकालते हैं। In bringing a body from infinity, infinity कौन सा पॉइंट है? जनरली हम समझते हैं बहुत दूर कोई पॉइंट होता है जिसको इन्फिनिटी बोलते हैं। तो हम इन्फिनिटी भी समझना है कि इन्फिनिटी कितने डिस्टेंस का point low. To the given point, given point का मतलब है पॉइंट तुम्हें दिया जाएगा। जब पॉइंट दिया जाएगा तभी हम उस पॉइंट की Gravitational Energy, Potential Energy निकाल सकते हैं। जब तक पॉइंट नहीं पता होगा हम कुछ नहीं निकाल सकते। In a defined gravitational field, पहले से एक ग्रेविटेशनल फील्ड भी डिफाइन होगा। ऐसा नहीं है कि हमें कुछ बताया ही नहीं है कि ये Potential Energy निकाल लो, ऐसे कुछ नहीं होगा। तो एक ग्रेविटेशन फील्ड भी डिफाइन किया जाएगा without acceleration. Without acceleration word का भी क्या मीनिंग है ये भी हमें समझना है। तो इस डेफिनेशन के अकॉर्डिंग हम Potential Energy कैलकुलेट करने की कोशिश करते हैं। मान लिया एक ऑब्जेक्ट है एम मास का, ऑब्जेक्ट मान लिया, ऑब्जेक्ट मान लिया, इसका एक फील्ड भी हो गया, मान लिया यहां तक का ये फील्ड है। तो पहला पार्ट क्या कर दिया, डिफाइंड ग्रेविटेशनल फील्ड, तो एम मास का हमने फील्ड डिफाइन कर दिया। अगर मैं ये कहता हूं कि ये डिस्टेंस कोई आर डिस्टेंस है, इस आर डिस्टेंस पर फोर्स जो निकालेंगे वो होगा capital G capital M small M upon R square, ये होगा इस पर लगने वाला फोर्स अगर एम मास का ऑब्जेक्ट यहां रखा हो।
लेकिन अगर ये फील्ड के बाहर रखा होगा तो फोर्स कितना होगा? तब हम कहेंगे कि फील्ड के बाहर है तो इसका मतलब वहां तो कोई फोर्स काम करना नहीं चाहिए, तो फोर्स होना चाहिए जीरो। अब सोचिए, क्या जी जीरो हो सकता है? बिल्कुल नहीं। क्या ये मास जीरो हो सकते हैं? ये कैसे हो सकते हैं, ये तो हमने माने हैं। क्या आर जीरो हो सकता है? आर जीरो तो नहीं हो सकता, लेकिन अगर जीरो लाना है तो आर की वैल्यू को इन्फिनिटी रखना होगा, तभी समथिंग अपॉन इन्फिनिटी से आर आएगा। तो यहां से एक बात पता चलती है, जो ये जो वर्ड लिखा है ना इन्फिनिटी, इसका मतलब ये वो जगह है जहां पर फोर्स कैसा होना चाहिए, जीरो होना चाहिए, बस। अब वो डिस्टेंस इन्फिनिटी है या नहीं है ये हमें नहीं सोचनी, पर हमें मालूम है फोर्स जीरो लाने के लिए हम आर को इन्फिनिटी रखेंगे। तो इसका मतलब ग्रेविटेशनल फील्ड के बाहर का कोई भी पॉइंट वो इन्फिनिटी है। तो इससे पता चला फ्रॉम इन्फिनिटी टू पॉइंट का मतलब ये है ग्रेविटेशन फील्ड के बाहर से उस ग्रेविटेशन फील्ड के अंदर किसी पॉइंट पर लाना है, यानी यहां से लेके इसको यहां लाना है, और उसको लाने के लिए जो वर्क डन होगा उस वर्क डन की हम बात कर रहे हैं। अब आगे देखते हैं, ये चीज पता लग गया, अंदर वाला पॉइंट इन्फिनिटी पता लग गया, गिवन ग्रेविटेशन फील्ड्स हो गया, विदाउट एक्सेलरेशन ये क्या चीज है इसको भी देखते हैं। जब हम इस ऑब्जेक्ट को ग्रेविटेशनल फील्ड, मान लिया ये फील्ड है, यहां से लेकर यहां तक लाने में तो कोई वर्क डन करना ही नहीं पड़ेगा क्योंकि इस ऑब्जेक्ट के रेंज से ही बाहर है वो। लेकिन जैसे ही वो अंदर आएगा, यानी कि यहां आएगा अंदर वाले रीजन में, तब अंदर वाला ऑब्जेक्ट यानी कि ए एम मास इसको अपनी तरफ अट्रैक्ट करेगा। जब ये अट्रैक्ट करेगा तो इसका मतलब ये है कि एक फोर्स काम करेगा, और ये दुनिया का बच्चा बच्चा जानता है जब फोर्स होगा तो एक्सेलरेशन भी होगा, लेकिन विदाउट एक्सेलरेशन लिखा है, इट मींस एक्सेलरेशन नहीं होना चाहिए। एक्सेलरेशन क्यों नहीं होगा, फोर्स है तो। इसका मतलब ये हुआ कि इस समय जब ऑब्जेक्ट यहाँ पर है, एक फोर्स अंदर काम कर रहा है, तो हमें अपनी तरफ से एक फोर्स और लगाना है और वो फोर्स इसके इक्वल होना चाहिए, तब जाके ये बिना फोर्स के, बिना एक्सेलरेशन के मूव करेगा, यानी कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करेगा। तो कांस्टेंट वेलोसिटी से मूव करे इसीलिए लिखा है एक्सेलरेशन नहीं होना चाहिए। और इसके होने का फायदा ये है कि जिस फोर्स के लिए, देखिए ये फोर्स कितना है ये तो हमें देखने से तो पता चलेगा नहीं, लेकिन जो फोर्स हम लगाएंगे हमें इसका पता होगा, तो हम इस फोर्स का वर्क डन निकाल लेंगे और ये फोर्स कितना होगा, इस एम मास के ग्रेविटेशन फोर्स के इक्वल। तो इस तरह से जो potential energy जिसकी वजह से निकालनी है वो है ये m, जिस पॉइंट पर निकालनी है वो है ये डिस्टेंस। तो इन दोनों पर potential energy निकालने के लिए हमें कौन सा फोर्स लेना है? फोर्स हम लेंगे ये वाला, यानी कि हमारा फोर्स, और हम उसके लिए वर्क डन निकालेंगे और फिर बाद में कहेंगे ये potential energy इस कैपिटल एम मास की वजह से हुई। तो इस तरह से हम potential energy की इस डेफिनेशन से potential energy को कैलकुलेट करेंगे। यहाँ एक डायग्राम है, इस डायग्राम को देखते हैं। इस डायग्राम में ये ओ पॉइंट है, इस पर रखा है कैपिटल एम मास जो हमने माना। आर रेडियस पर जो सर्कल बना हुआ है ये इस एम मास का ग्रेविटेशन फील्ड है। किसी पॉइंट ए से किसी पॉइंट बी तक एक डिस्टेंस है, इस डिस्टेंस पर हम एम मास को लेके आ रहे हैं। अभी हमने देखा था कि जो फोर्स कैपिटल एम लगाएगा वो फोर्स होगा नीचे की तरफ, अट्रैक्टिव फोर्स। जो फोर्स हम लगाएंगे वो फोर्स होना चाहिए ऊपर की तरफ। मैं इसको नाम दे देता हूं एफ डैश। तो हमें जो वर्क डन निकालना है इस एफ डैश की वजह से निकालना है। कितनी डिस्टेंस पर निकालना है, वो डिस्टेंस यहाँ पर है एक्स। इस एक्स के पोजीशन वेक्टर की बात करें तो सेंटर से इस एक्स का पोजीशन वेक्टर भी ऐसे होगा, यानी कि एक्स की डायरेक्शन और इस फोर्स की डायरेक्शन सेम है, तो इनके बीच का एंगल कितना हुआ, थीटा जीरो। तो वर्क डन निकालने का फॉर्मूला है एफ एस कॉस थीटा। तो कॉस थीटा को हम जीरो लिखेंगे तो वर्क डन सिंपली हो जाएगा फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट। तो वही हम करते हैं, D W equal to F into D X. यहाँ पर फोर्स की जगह हो गया G M M upon X square और डी एक्स की जगह डी एक्स। ये वर्क डन टोटल तभी होगा जब हम पूरा वर्क डन निकालें, यानी कि ग्रेविटेशन फील्ड के बाहर से अंदर आने का वर्क डन। तो इंटीग्रेट करते हैं, बाहर का मतलब है इन्फिनिटी डिस्टेंस और अंदर आने पर डिस्टेंस अगर हम आर मानते हैं तो इसका इंटीग्रेशन लिमिट होगी इन्फिनिटी टू आर। इसको हम सॉल्व कर लेते हैं। सॉल्व करने पर हम देखते हैं capital G M M one upon X square का इंटीग्रेशन होगा minus one upon X, limits from infinity to R. और ये वर्क डन डेफिनेशन के हिसाब से ये वर्क डन ही potential energy है, तो इसी को हम potential energy लिखते हैं और ये होती है capital G M M upon R. तो this is the potential energy of a point. M mass के ऑब्जेक्ट की वजह से स्मॉल एम मास को आर डिस्टेंस पर रखने पर उन दोनों के बीच में एक एनर्जी आती है। ये एनर्जी क्या है? उस जगह पर लाने का वर्क डन, और वो वर्क डन है minus G M M upon R.
आगे जाके आप ये भी देखेंगे कि ये जो माइनस साइन है, जहां भी कहीं माइनस साइन आता है तो वो ये बताता है कि ये potential energy एक अट्रैक्टिव फोर्स की वजह से है। अगर ये रिपल्सिव फोर्स की वजह से होती तो ये जो थीटा जीरो हुआ था ये थीटा 180 हो जाता, तो ऑलरेडी यहाँ पर एक माइनस साइन आता। तो ये है potential energy due to gravitation. अब आते हैं नेक्स्ट टॉपिक पर, और नेक्स्ट टॉपिक है एस्केप वेलोसिटी। क्या है एस्केप वेलोसिटी, पहले तो वो समझते हैं। It is the minimum velocity required to throw an object from the surface of earth such that is never return to earth is called escape velocity. जब भी किसी ऑब्जेक्ट को हम फेंकते हैं तो क्या होता है, वो वापस आ जाता है। मान लिया ये अर्थ है और ये जो बाहर बना हुआ सर्कल है ये अर्थ का ग्रेविटेशन फील्ड मान लेते हैं। तो मान कहने का मतलब ये है, यहां तक कोई भी ऑब्जेक्ट होगा तो उस पर अर्थ का gravitation काम करेगा, तो ऑब्जेक्ट को जैसे ही फेंका वो थोड़ी देर में वापस अर्थ के अट्रैक्शन की वजह से आ जाएगा। तो क्या करें, स्पीड और बढ़ाते हैं, स्पीड को और बढ़ाया तो वो यहां तक जाके वापस आ गया। अगर हम कहें कि नहीं हमने तो एकदम सूटा सूट स्पीड से ही फेंक दिया है तो सीधा बाहर ही चला जाएगा। तो ना तो मैक्सिमम स्पीड ना कम स्पीड, हमें चाहिए मिनिमम स्पीड। इतनी स्पीड कि पार्टिकल जस्ट इसकी सरफेस तक जाए, यानी कि ग्रेविटेशन फील्ड की सरफेस तक जाए, बस उतनी स्पीड चाहिए और वही होती है एस्केप वेलोसिटी। तो हम इसको कैलकुलेट करते हैं। मान लेते हैं कि अर्थ जो है जिसका मास m है, रेडियस r है, ओ है, वो हम अक्सर हर जगह मानते ही मानते हैं। तो इस केस में मान लेते हैं अर्थ की सरफेस, मतलब यहाँ पर ये पॉइंट है ए और इस वाले पॉइंट को हम मान लेते हैं बी। ए पॉइंट पर टोटल एनर्जी कितनी होनी चाहिए, तो टोटल एनर्जी मैं इसको टी ई से रिप्रेजेंट कर देता हूं। ए पॉइंट पर टोटल एनर्जी होनी चाहिए, क्योंकि हमने इसको फेंका है तो kinetic energy half M V square. मैं मान के चलता हूं ये एस्केप वेलोसिटी ही है तो ये मिनिमम होनी चाहिए, इसको वी ई से रिप्रेजेंट कर दिया। प्लस अब इस पॉइंट पर ऑब्जेक्ट रखेगा तो potential energy भी तो होगी, तो अर्थ की potential energy हम जानते हैं minus capital G capital M small M upon radius of earth R. अब हम बात करते हैं बी पॉइंट की। बी पॉइंट पर क्या हालत है, हम जानते हैं कि ऑब्जेक्ट कहां तक पहुंचे, बस बी पॉइंट तक पहुंचे, और वहां जाके करे क्या जी, रुक जाए वहां जाके बस। अगर ऑब्जेक्ट रुक जाता है, ना तो आगे जाता है ना वापस आता है, तो इसका मतलब है इसकी वेलोसिटी कितनी हुई, जीरो। तो काइनेटिक एनर्जी हो जाएगी जीरो।
And what about potential energy? Potential energy कितनी होगी? पोटेंशियल एनर्जी निकालने के लिए जरूरी है कि ऑब्जेक्ट इसके फील्ड में तो हो, और जब हम बात कर रहे हैं कि जी बिल्कुल फील्ड के जस्ट बाहर है या जस्ट सरफेस पर है, यानी अर्थ का तो फोर्स भी काम नहीं कर रहा, तो पोटेंशियल एनर्जी भी हो जाएगी जीरो। तो टोटल एनर्जी जो यहाँ है वो यहाँ होनी चाहिए due to conservation of energy. तो इसका मतलब है ये दोनों कंपेयर करेंगे तो इक्वल होने चाहिए। ये इक्वल होने का मतलब है ये वैल्यू जीरो हो, और अगर ये वैल्यू जीरो होगी तो हम यहाँ से कह सकते हैं total energy at point A should be equal to total energy at point B. और अगर इस तरह से बात करेंगे तो हाफ एम वी स्क्वायर की value capital G M M upon R के इक्वल आनी चाहिए। और यहाँ से हम एस्केप वेलोसिटी निकाल सकते हैं, और एस्केप वेलोसिटी की वैल्यू होगी two G M upon R in under root. This is escape velocity. तो इस तरह से हम पता लगा सकते हैं कि एस्केप वेलोसिटी कितनी है। यहाँ पर एक बात ध्यान देने की है, क्या इसमें कहीं ऑब्जेक्ट का मास है? तो सरप्राइजिंगली m की वैल्यू यानी स्मॉल m की वैल्यू यहाँ है ही नहीं। तो अगर किसी प्लेनेट की एस्केप वेलोसिटी निकालनी है तो क्या हमें किसी ऑब्जेक्ट फेंकने की ज़रूरत है? बिल्कुल नहीं। हमें सिर्फ g की वैल्यू चाहिए, उस प्लेनेट का मास चाहिए और उसकी रेडियस चाहिए। अगर हम अर्थ के लिए बात करते हैं एस्केप वेलोसिटी की, तो g की वैल्यू रखेंगे 6.67 into ten to power minus eleven. Radius of earth होती है 6400 किलोमीटर और मास ऑफ अर्थ होता है six into ten power twenty four kilogram. तीनों की वैल्यू रखेंगे तो ये होगी 11.2 किलोमीटर पर सेकेंड। ये हमने छोटी क्लास में पढ़ा है कि 11.2 किलोमीटर पर सेकंड की स्पीड से किसी ऑब्जेक्ट को फेंका तो ऑब्जेक्ट परमानेंटली गया, वापस नहीं आएगा। तो ये है अर्थ की एस्केप वेलोसिटी। अब जब इतना पढ़ लिया है तो देखिए फिर से सैटेलाइट पर आ गए, क्योंकि अब हम फॉर्मूला जान चुके हैं पोटेंशियल एनर्जी का, काइनेटिक एनर्जी का, ग्रेविटेशन फोर्स का। तो अब फिर से एक बार सैटेलाइट के बारे में पढ़ते हैं। सैटेलाइट क्या है? किसी भी प्लेनेट के चारों तरफ घूमने वाली एक मैसिव बॉडी है, भारी है, जो अपने आप घूम रही होती है, ऑन इट ओन, पेट्रोल वेट्रोल नहीं होता है उसमें, अपने आप घूम रही होती है। और वो एक स्टेबल ऑर्बिट में का मतलब है फिक्स डिस्टेंस पर रहती है। ऐसा नहीं कि कभी पास हो गई कभी दूर हो गई, ऐसा नहीं है। दो तरह के सैटेलाइट हैं, नेचुरल सैटेलाइट जैसा कि मून और आर्टिफिशियल सैटेलाइट जैसे कि रिसेंटली चंद्रयान जैसा या आई आर एस वन और ये सब छोड़े जाते हैं, वो आर्टिफिशियल सैटेलाइट होते हैं।
लॉन्चिंग ए satellite कैसे लॉन्च किया जाता है उसको समझते हैं। इस डायग्राम में देखिए, अर्थ के ऊपर एक टावर बना हुआ है। इस टावर में अगर हमने यहां से कोई ऑब्जेक्ट फेंका, उस ऑब्जेक्ट की स्पीड अगर कम हो गई तो क्या होगा, ये पहले वाला जो एरो है वो यहां गिर जाएगा, ठप से नीचे गिर जाएगा। अगर स्पीड को थोड़ा और बढ़ाया तो ये जो सेकंड वाला पार्ट है वो वहां गिर जाएगा। स्पीड को थोड़ा और बढ़ाया तो क्या होगा, वो यहां गिर जाया। ऐसा कब तक करते रहेंगे? और बढ़ाया तो और बढ़ाया तो देखिए क्या हो रहा है, ऑब्जेक्ट यहां से गया और नीचे गिर रहा है। यानी कि अर्थ के देखने वालों को लगेगा कि कुछ चीज ऐसे गई है, लेकिन बाहर से देखने पर पता चल रहा है कि ऑब्जेक्ट गिर रहा है। तो ये गिरता रहेगा, गिरता रहेगा और गिरते गिरते क्या होगा, अर्थ के चारों तरफ चक्कर लगाने लग जाएगा। तो satellite को लॉन्च करने का यही प्रिंसिपल है, यानी एक ऐसी वेलोसिटी से satellite को फेंक दिया जाता है जिससे कि वो लगातार गिरते हुए उसका रोटेशन करने लग जाता है। Means when an object is thrown horizontally from the top of the tower with a velocity so that the object will not hit the ground but always be in a state of free fall under the influence of the gravity, this is the principle of launching of satellite. तो हमें इस वेलोसिटी को अटेन करना होता है जिससे कि वो चक्कर काटता रहे। आगे आते हैं Geostationary satellite. Geostationary, जब भी ये वर्ड आता है जियो, जियो मीन्स होता है अर्थ, स्टेशनरी मीन्स रुका हुआ, Geostationary मीन्स अर्थ से देखने पर रुका हुआ नजर आए। सोचो कि अर्थ तो ऐसे रोटेट कर रही है, तो it means जो satellite रुका हुआ होगा वो अर्थ के साथ साथ ऐसे रोटेट कर रहा होगा, तभी हमें वो स्टेशनरी नजर आएगा। तो ऐसा satellite होता है geostationary satellite. A satellite which seems stationary from earth known as geostationary satellite. Such satellite revolve around the earth in its equatorial plane. Equatorial plane का मतलब है जहां इक्वेटर है उसी के ऊपर किसी ऑर्बिट में, with the same angular speed and in the same direction as the earth rotate about its own axis is called a geostationary satellite. यहां पर देख सकते हैं ये अर्थ है, ये अर्थ के बिल्कुल सेंटर से एक प्लेन है जो कि इक्वेटोरियल प्लेन होगा। इसी प्लेन पर फिक्स रेडियस में ये satellite रिवॉल्व कर रहा है, तो ये satellite है Geostationary satellite. और यहां से हमें ये भी पता चलता है same sense of rotation, यानी कि अर्थ की डायरेक्शन अगर वेस्ट टू ईस्ट है तो सैटेलाइट की डायरेक्शन भी वेस्ट टू ईस्ट होनी चाहिए। दूसरी बात है सेम टाइम पीरियड, अर्थ का रोटेशन का टाइम पीरियड है 24 आवर, तो फिर सैटेलाइट का टाइम भी 24 आवर भी होना चाहिए, ऐसा नहीं कि उसका टाइम आगे पीछे हो जाए। तो ये है Geostationary satellite. यहाँ हम देखते हैं कि इस तरह से सैटेलाइट जब हम कैलकुलेट करते हैं कि कितनी हाइट पे आता है, तो वो हाइट करीब करीब छत्तीस हजार यानी 36,000 किलोमीटर हाइट पर वो सैटेलाइट ऑर्बिट करता है। इसको हम आगे देखेंगे, ये एक जस्ट इंफॉर्मेशन के लिए यहाँ पर बता दिया गया है। Necessary condition for geostationary satellite, ये हम जान चुके हैं। नेसेसरी कंडीशन क्या है? वो कंडीशन है कॉन्सेंट्रिक ऑर्बिट होना चाहिए, इक्वेटोरियल प्लेन के साथ कोप्लेनर होना चाहिए। दूसरी बात क्या है, सेंस ऑफ रोटेशन अर्थ के जैसा ही होना चाहिए, यानी कि वेस्ट टू ईस्ट है दोनों का, तो सेम वेस्ट टू ईस्ट होना चाहिए। और तीसरा है पीरियड ऑफ रिवॉल्यूशन, अर्थ का जो चक्कर काटने का टाइम है वही सैटेलाइट का भी होना चाहिए, मीन्स 24 आवर। जब ऐसा होगा तो वो Geostationary satellite होगा। It should revolve at a height of exactly 35,930 kilometre. हमने अभी देखा था एक रफ 36,000 जो बोला था, एग्जैक्टली ये हाइट 35,930 किलोमीटर होनी चाहिए। अब है ऑर्बिटल वेलोसिटी। ऑर्बिटल वेलोसिटी है जिस वेलोसिटी से सैटेलाइट अपने ऑर्बिट में मूव करता है वो कहलाती है ऑर्बिटल वेलोसिटी। सिंप्लिसिटी के लिए हम ये कह सकते हैं कि यूनिफॉर्म सर्कुलर मोशन ये सैटेलाइट कर रहा है, क्योंकि इलिप्टिकल लेंगे तो हमारी मैथमेटिक्स अभी इतनी स्ट्रांग नहीं है कि हम कैलकुलेशन कर पाए, तो हम सर्कुलर मोशन मान के ही कैलकुलेशन करेंगे। मान लेते हैं ये अर्थ है जिसकी रेडियस है आर ई, एच हाइट पर सैटेलाइट है और दोनों डिस्टेंस are और आर ई मिला के है स्मॉल are, और ये है सैटेलाइट जिसकी वेलोसिटी v है। हमें निकालना है इस सैटेलाइट की ऑर्बिटल वेलोसिटी। ये हम जानते हैं कि इस सैटेलाइट पर एक फोर्स अंदर की तरफ काम कर रहा है, that is G capital M small M upon R square. यहाँ पे जो आर है ये है अर्थ की radius plus height of satellite, इन दोनों का टोटल है। ये फोर्स काम कर रहा है अर्थ की तरफ, और सैटेलाइट अगर we speed से काम कर रहा है तो एक फोर्स काम करता है centrifugal force, that is M V square upon R. ये वी वेलोसिटी कौन सी है? This is orbital velocity of satellite जो हमें निकालनी है। तो यहाँ से हम बड़ी आसानी से ऑर्बिटल वेलोसिटी निकाल सकते हैं। तो निकाल लेते हैं। तो ऑर्बिटल वेलोसिटी आ जाती है under root G M upon R. R की वैल्यू है ये, तो ऑर्बिटल वेलोसिटी को अगर थोड़ा सा और ओपन करके लिखेंगे तो ये हो जाएगा G M upon R E plus H, जहां पर एच है height of satellite from the surface of earth. तो ये है ऑर्बिटल वेलोसिटी। अगर कोई हमसे पूछता है कि जस्ट सरफेस पर ही ऑर्बिटल वेलोसिटी बताओ, तो बताने के लिए कुछ नहीं करना है, एच की जगह जीरो रख देना है। <laughs> कुछ नहीं करना का मतलब है कुछ तो करना है, एच की वैल्यू जीरो रख देनी है। तो यहाँ से ऑर्बिटल वेलोसिटी ऑन सरफेस आ जाएगा। अगर हम यहाँ से बात करते हैं इसका टाइम पीरियड कैसे निकालेंगे, तो टाइम पीरियड तो निकालना है ही नहीं ना, 24 आवर होता है। यहाँ पर अगर इस ऑर्बिटल वेलोसिटी को इस तरह से रख दें, circumference, circumference 2 pi r upon time period T, T की वैल्यू है 24 आवर। अगर कोई हमसे कहता है हमें इस हाइट की वैल्यू निकालनी है, तो इस कैलकुलेशन से, अब यहाँ पर देखिए क्या है, यहाँ पर 2 pi this is R E plus H upon time period T is equal to under root G M upon R E plus H. इस एक्सप्रेशन में क्या चीज है जो हमें नहीं पता, वो है स्मॉल एच यानी हाइट ऑफ satellite. ये 24 आवर है, R E radius of earth है जो कि नॉन है, मास ऑफ अर्थ भी नॉन है और कैपिटल जी तो यूनिवर्सल कांस्टेंट है। तो यहाँ से हम एच की वैल्यू निकाल सकते हैं और वो आ जाएगी ऑलमोस्ट 36,000 किलोमीटर, जिसकी हमने थोड़ी देर पहले बात की थी कि वो इस हाइट पर रिवॉल्व करता है। तो ये है orbital velocity and height of satellite. अब आगे देखते हैं total energy of satellite. Consider a satellite of mass m moving around Earth with a velocity in an orbit of radius r. आमतौर पर ये वैल्यूज हर जगह हम मानते ही हैं। टोटल एनर्जी होती है kinetic energy plus potential energy. तो काइनेटिक एनर्जी होती है half M V square, V यहाँ पर क्या है, ऑर्बिटल वेलोसिटी, और potential energy होती है minus g capital M small m upon R. R यहाँ पर क्या है, radius of earth plus height, उन दोनों का टोटल है। अगर ऑर्बिटल वेलोसिटी की वैल्यू रख दें, ऑर्बिटल वेलोसिटी थी under root g M upon R, उसकी वैल्यू रख दें तो ये होगा half capital G M small m upon R minus G M small m upon R. तो टोटल एनर्जी की वैल्यू आ गई ये। इसको सॉल्व कर देते हैं तो देखते हैं ये 1 है, ये हाफ है, it will be half of potential energy.
जितनी potential energy आती है उसके आधे के बराबर आ रही है। एक और बात, टोटल एनर्जी नेगेटिव है। नेगेटिव का मतलब ये है satellite जिस ऑर्बिट में रहता है वो उस प्लेनेट से अट्रैक्टेड रहता है, क्योंकि नेगेटिव साइन शो करता है कि ये अट्रैक्शन फोर्स है। तो ये है टोटल एनर्जी ऑफ satellite, जो कि potential energy और काइनेटिक एनर्जी के सम से निकाली, लेकिन potential energy के हाफ के इक्वल ही आई। Next topic is binding energy of satellite. Binding energy क्या है? अगर satellite को हम ये कहते हैं कि ये प्लेनेट से अट्रैक्टेड रहता है, यानी कि ये बाउंड है, तो जितनी एनर्जी satellite को फ्री कराने के लिए देनी होगी वही होती है बाइंडिंग एनर्जी। तो उस हिसाब से हम कह सकते हैं कि जो टोटल एनर्जी हमने निकाली वो है G M M upon two R. ये टोटल एनर्जी है। नेगेटिव साइन शो करता है कि ये प्लेनेट के साथ बाउंड रहता है, यानी बंधा हुआ रहता है। तो बाइंडिंग एनर्जी क्या होनी चाहिए? बाइंडिंग एनर्जी होनी चाहिए इस एनर्जी को जीरो करने के लिए कितनी एनर्जी हमें देनी है, that will be capital G M M upon two R. अगर इतनी एनर्जी दे दी जाए तो satellite अपने ऑर्बिट से बिल्कुल फ्री हो जाएगा और मस्त कहीं भी जा सकता है। तो बाइंडिंग एनर्जी वो एनर्जी है जो satellite को दे दें तो satellite अपने बंधन से मुक्त हो जाएगा। तो this is binding energy of satellite. Geostationary satellite के क्या यूज हैं ये आप लोग जानते ही हैं। पहला है कि कम्युनिकेशन के लिए टीवी, इंटरनेट, टेलीफोन सिग्नल, ये सब Geostationary satellite से हम, अ, कम्युनिकेशन करते हैं। एटमॉस्फेयर को स्टडी करने के लिए भी satellite हम भेजते हैं, जो इसका काम है वहाँ जाके डिफरेंट चीज़ों को स्टडी करना। फोरकास्टिंग, पहले से ये पता लगाना कि बादल हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, बारिश हो रही है कि नहीं हो रही है, तो इसके लिए ये सारे satellite भेजे जाते हैं। Meteorites, solar radiation, cosmic rays की स्टडी के लिए भी हम ये satellite भेजते हैं। Satellite that revolve in a polar orbit. Polar orbit का मतलब है वो ऑर्बिट जो पोल से पास हो। यहां पर देख सकते हैं ये जो satellite, ये जो पढ़ा ये तो है Geostationary satellite, लेकिन यहां पर देखें एक ऑर्बिट और है। वो ऑर्बिट क्या है? नॉर्थ पोल और साउथ पोल से पास होता हुआ एक ऑर्बिट है। तो अगर satellite इस पोलर ऑर्बिट में इस तरह से चक्कर काट रहा है तो वो satellite कहलाता है polar satellite. इस तरह के satellite का क्या यूज है? Polar satellite are used in weather and environment monitoring, spying यानी कि जासूसी करने के लिए, to study the topography of the earth celestial bodies. Topography means होता है physical characteristics of an area of land, specially the position of the river, mountain etcetera. तो ये है polar satellite और उसके यूजेस।
Weightlessness डायग्राम में दिखाई दे रहा है, एक उड़ती हुई महिला है। Weightlessness क्या है? हमें पता है कि अगर हम किसी ऑब्जेक्ट को रखते हैं तो उस पर हम वेट लगाते हैं mg। Weightlessness का मतलब है ये mg किसी तरह से जीरो हो जाए। तो ये कब होगा? जब अपोजिट डायरेक्शन में इतना ही फोर्स लगा दिया जाएगा तो इस ऑब्जेक्ट को ये फील ही नहीं होगा कि उस पर कोई वेट है। तो ये कंडीशन है Weightlessness की। सैटेलाइट में क्या होता है? सैटेलाइट जिस ऑर्बिट में घूम रहा है, अंदर की तरफ फोर्स कौन सा? ग्रेविटेशन फोर्स। बाहर की तरफ फोर्स कौन सा? Centrifugal force. दोनों फोर्स एक दूसरे को कैंसिल कर देते हैं, तो सैटेलाइट और उसके अंदर की सब चीजें Weightlessness की कंडीशन में होती हैं, तो वेट होता ही नहीं, इसलिए इस तरह से उड़ते हुए ही सारी चीज हम कर पाते हैं। तो ये है Weightlessness की condition. In case of a satellite that is rotating around the earth, net force on every part of the satellite is zero and this condition is weightlessness. Thus, in the satellite, everything is in the state of free fall and this is the condition of weightlessness. ये वही लिखा है जिसकी बात अभी हमने की। इसी के साथ ये चैप्टर समाप्त होता है। इसके न्यूमेरिकल के लिए हम अलग से बाकी क्वेश्चंस को देख लेंगे, अलग वीडियो बनाएंगे। तब तक आप इस चैप्टर को समझिए और sarvodaya shiksha चैनल को लाइक, सब्सक्राइब और बाकी सब जो चीज़ें करते हैं वो करनी है। Thank you.